Hey everyone and once again welcome to the WS Club Tech. Myself, former तस्कीर, guys, हम लोगा जो लैंडि पेज है वो अल्बूस्ट बनके तैयार हो चुका है हमें इस बात की analysis करने में help करने वाले हैं हमारी website के ऊपर कोन आ रहा है कब आ रहा है कितनी देर हमारी website के उपर रिक्ष नूख रहा है जो हम desired actions अपनी website के ऊपर या landing page के ऊपर basically landing page के कानटक्स में बात कर रहे हैं तो landing page के ऊपर जो हम desired actions करवाना जाह…. वो यूजर्स आके कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो it's all about tracking और जब हम tracking की बात करते हैं, landing pages की tracking की बात करते हैं तो हमें कुछ codes, कुछ pixels, कुछ java script, snippet codes हमें उस landing page के उपर लगाने होते हैं जैसे for example अगर हमें जो हमारा landing page है उसकी data हमें Google Analytics में चाहिए data का मतलब यहाँ पर यह है कि जो users हमारे उस landing page से interact कर रहे हैं अगर हमें देखना है कि वो users किस तरीके से हमारे landing page से interact कर रहे हैं वो data हमें अगर Google Analytics में चाहिए तो हमें पहले Google Analytics को और अपने landing page को connect करना होगा इंटेग्रेट करना होगा तो वहाँ पर अगर हम उस code को लगा देगे तो हमारी जो landing page है और जो हमारा Google Analytics है वो आपस में connect हो जाए तो यह concept है कि जब हम अपने landing page के through marketing करते हैं जब हम अपने landing page को पर traffic भेजना start करते हैं जब ट्राफिक आता है तो हम यह भी जानना चाहते है कि वह traffic हमारे page के साथ किस तरीके से interact कर रहा है तो उसके लिए हमें analytics के लिए हमें tracking setup करनी पड़ेगी अब cable tracking इतनी नहीं होती है tracking बहुत advanced होजगे अब हम एक इक elements को buttons को track कर सकते हैं बहुत सारी activity जो हमारे landing page के उपर होती हूँ सभी को हम track कर सकने राइट So it is important कि हम tracking जो है अपने landing page के उपर set करें राइट वही चीज मैंने आपर लिखी लिए Now once the landing page is built we have to enable tracking for this landing page for the purpose of analytics and also remarketing हमारे page के उपर जो already आ चुके है जो जिन्होंने कुछ action किया है उन action के basis पर हम वापस उनको remarketing कर सके है remarketing का मतलब यह हुआ कि google ads के थ्रू या facebook ads के थ्रू facebook display ads के थ्रू हम वापस उनको अपना ad दिखा सके ताकि वो फिर से हमारी website के उपर आए और जो हमारा desired conversion है वो करे अगर उन्हें conversion नहीं किया राइट कुछ और activities है हमारी website के उपर landing page के उपर करी बट उन्होंने conversion नहीं किया तो वापस हम उन्हें remarket कर सकते हैं, retarget कर सकते हैं तो उस point of view से भी हमें जो बहुत सारे analytics के tools हैं उनको हमारी website के उपर integrate करना परता है, tracking codes को हमें setup करना परता है तो अगर आपको tracking codes जो अपने landing page उनको पर setup करना है तो दो तरीके हैं, एक थोड़ा सा old school method है और एक थोड़ा सा जो अभी marketers का favorite है और marketers बहुत पसंद करते हैं उनको वो तरीका है, तो पहला install the code directly directly आप code को अपने landing page के उपर install करें, गूगल analytics को आपको integrate करना है, this is your website मैं बताता हूँ, we will not write website, we will write landing page, this is our landing page, अब हम चाहते हैं कि इस landing page के उपर जो भी users interact करना है, वो analytics में हमें show, right, तो हम क्या करते हैं analytics के code हम direct अपने landing page के उपर integrate कर देंगे, जो हम कहते हैं direct landing page के उपर integrate कर देंगे इसका मतलब यह हुआ कि landing page में landing page के code को access करके हम उसमें जाके अपना जो यहां से हमें analytics की जो code मिलता है, उसको हम paste कर देंगे, that's it, right, तो यह होता है हमारा installing the code directly, right, तो using theme editor wordpress में using theme editor हम इस काम को कर सकते हैं, यह wordpress के लिए है, और wordpress के लिए भी है कि by using plugins like header and footer, इसकी plugins आती है, और उनको use करके आप wordpress में, जो है code को directly आप जो है, अपने landing page पे लगा सकते है, it's not only about the google analytics code, यहाँ पर मैं इससे google analytics का example यहाँ था, it's not only about the google analytics code, यहाँ पर जैसे हम facebook के बास करें, तो facebook हमें facebook pixel देता है, right, facebook pixel देता है, facebook pixel is again a tracking code, right, a java script code basically, तो उस code को भी हम अपने landing page रूपर लगाएंगे, तो उसको लगाने के लिए हमारे पास दो तरीके है, तो या तो हम theme editor को use करें, या तो जो plugins होती, header and footer नाम से बहुत सारी plugins आपको मिलेंगे, उनको use करें, so guys, अग मैं आपको यहाँ पर दिखाऊ, here it is, right, so यहाँ पर आपको जाना है appearance में, और appearance में जाने के बाद आपको यहाँ पर theme editor में जाना है, right, theme editor में, तो theme editor के थ्रूँ आप directly, जो code होता है, उसको आप जो है, लगा सकते हो, यहाँ पर, okay, इसके बाद आपको जाना है, header.php में, आ मैंने आपको पहले बताया था, बाकी जो दूसा तरीका है, बहुत सारी plugins, जिनका नाम होता है header and footer, उस type से आप search कर सकते हैं, और उनको आप use कर सकते हैं, जो इस पर बतलब directly code install करने में, दो तरीके हैं, और उसके बाद जो marketers, वो तरीका पसंदे है, जो marketers का favorite तरीका है, वो आपको क्या करना है, यहां पर आपका landing page है, okay, here is your landing page, okay, and here are different codes, यहां पर आपके पास बहुत सारे codes हैं, जैसे Facebook का pixel है, यहां पर हमने मान लिया, आपके पास Google Analytics है, okay, यहां पर Google Analytics का code है, then आपके पास यहां पर Google का remarketing tag है, remarketing tag है, उसके बाद आपके पास, for example, quora pixel है, यह भी हम मान लेते हैं, आपके पास score a pixel है, तो आपके पास एक तरीका क्या मैंने बताए, कि आपको क्या करना है, इस Facebook pixel को अपने landing page को पर integrate करना है, तो ऐसे करोगे, आप यह तो directly करो, आपको एक code देगा, right, एक JS type का code देगा, JS code देगा basically, और उसको क्या करना है, आपको अपने landing page के उपर लगा देना है, अब वो landing page के लगाने के लिए, आप इस तरीके को जो है, follow कर सकते, install the code directly वाला, right, तो इसके थ्रू क्या होगा, कि आपका जो GTM है, वो landing page से connect हो जाएग दरने की जरूरत नहीं है, जो बाकी के tags है, codes है, उनको आप GTM के थ्रू भी अपने landing page के उपर लगा सकते, right, अब इसमें क्या है, बार-बार आपको code नहीं देखना है, अगर आप developer नहीं हो, तो बार-बार आपको developer की help की जरूरत नहीं पड़ेगी, right, ये marketer's tool है, कि सारे tags आप 1GIGA centralized करके, 1GIGA manage कर सके हो, control कर सके, कौन्स attack in conditions पे कभ fire हो, right, so this is a great way, right, so आपको इसकी habit डालनी चाहिए, if you are a digital marketer, so definitely आपको इसकी habit डालनी चाहिए, otherwise ये वाला तरीका भी है, but again, जैसे मैंने आपको बताए, ये फोड़ा सा old school करीका है, और इस से GTM के थ्रू और भी बहुत सारे जो tracking है, वो आप कर सकते हैं, तो जैसे मैं आपको दिखा हूँ, यहाँ पर मेरे पास GTM open है, तो आप देखेंगे इस टाइप के जब आप GTM के उपर जो है, अपना account बना लेंगे, और अपनी website वगरा को connect कर लेंगे, right, GTM के थ्रू तो आप देखेंगे, आपक तो custom HTML भी मिलता है, उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं, तो बहुत सारे आपके लिए काम आसान हो जाता है, जिस तरीके कि आप tags को fire करना चाहते हैं, और उनके लिए आप क्या conditions लगाना है, लब किस चीज को आप basically track करना चाहते हैं, तो वो भी है, यहाँ पर जैसे अगर आप 10%, 20%, 30% वीडियो जो आपके व्यू है, उसको percentage wise देख लिया, time result wise देख लिया, इतने seconds तर वीडियो देख लिया, तो वो as an event आपको जो दूसरे टूल्स है, आपको चीज आपको show हो जाएगी, fine, so guys, अभी आपको समझ में आगे होगा, तो फ्रैकिंग के point of view से, क्योंकि हमेशा सदेश करूंगी कि आपको GTM के through जाना चाहिए, और जो भी आपके tags की requirement है, जिन भी platforms के उपर आप remarketing करना चाहते हैं, जो भी आप अलग-अलग tags लगाना चाहते हैं, इसे for example, Google Aditics ही ले लेता है, तो वो आप Google Tag Manager के through ही लगाए, डिरेक्ट ही लगा सकते हैं, बट वो marketers का way नहीं है, और अब हमें अगर facility बिलती है, GTM जैसे platform की तो हमें उसे use करना चाहिए, तो guys, I believe अभी आपको इस चीज समझ में आ गए होगी, कि landing page की tracking setup भी हमें पूरा का, पूरा tracking setup भी landing page का करना है, तो marketing point of view से जब तक हम अपने landing page का tracking setup नहीं करेंगे, तब तक बहु झाल